बनाए रखना। हरिओम।
सरकार अब किसकी जासूसी हो रही है?
और किसकी? उस सतेश्वर महाराज की।
सरकार <laughs> हर बार सिर्फ मुनाफा कमाना ही महत्वपूर्ण नहीं होता, कई बार नुकसान से मुक्ति पा लेना भी उतना ही जरूरी होता है। सतेश्वर के पीछे पड़ने का मतलब है हमारा समय व्यर्थ नष्ट करना, जबकि इस समय हमें हमारा पूरा ध्यान मिल को देना चाहिए, उसका मुनाफा बढ़ाने के बारे में सोचना चाहिए, जो कि सारे मजदूरों को काम पे वापस लेने की वजह से कम हो रहा है।
आपका क्या जाता है बलवंत जी? आ? इस गांव का मुखिया हूं मैं, और सतेश्वर ने shirdi में आकर मेरा अपमान किया है, ऐसे कैसे जानू दूं उसे?
स्वान रूप संसार है, भूंकन दे झक मारी। कुत्ते के भौंकने से हाथी को क्या फर्क पड़ता है? और वैसे देखा जाए तो वो आदमी हमारा फायदा ही कर रहा है। वो shirdi के युवाओं को प्रभावित करके अपने साथ ले रहा है। इसका मतलब है वो उतने लोगों को साई और उसकी शिक्षा से दूर कर रहा है, और इसके बदले में हमें उसे कुछ देना भी नहीं पड़ रहा है। हम्म।
हरिओम।
तो सरकार, हमें उस सतेश्वर पर निगरानी रखनी है या नहीं रखनी?
छोड़ूंगा नहीं उस सतेश्वर को। कुलकर्णी सरकार अपना अपमान कभी नहीं भूलता है। वो कितना भी अच्छा क्यों ना बन ले, लेकिन ये तो तय है कि अच्छाई से इतना बड़ा और इतना प्रभावशाली गुरु कोई नहीं बन सकता है। उसका भी इतिहास होगा, उसकी भी कोई ना कोई दुखती रग होगी। एक बार हमें वो रग मिल जाए तो उसे ऐसा दबाएंगे कि वो हमसे माफी भी मांगे और हमारे बस में भी आ जाए। और एक बार वो बस में आ गया तो उसके सहारे उस फकीर को मैं shirdi से बाहर फेंक दूंगा हमेशा के लिए। हरिओम।
साईं, मल्हार कल घर आया था, कह रहा था कहीं जा रहा है। हमने पूछा कहाँ जा रहा है, कब आएगा, उसने ठीक से कुछ नहीं बताया। उसने तो हमें ये भी बताना जरूरी नहीं समझा कि वो प्रेम सैनिक बन गया है। ये तो हमें अभी आपसे पता चल रहा है साईं।
इसका मतलब साफ है माई, मल्हार का दिल जानता है कि उसका फैसला सही नहीं है।
जाने दीजिए साईं, अगर हमारे बेटे को हमारी परवाह नहीं तो हम भी जी लेंगे उसके बिना। हम भी यही सोचेंगे कि हमारी कोई संतान थी ही नहीं। क्या फर्क पड़ता है उसे कि हम पर क्या बीत रही है। क्या फर्क पड़ता है कि उसके बिना गाय ने चारा खाया या नहीं खाया, दूध दिया या नहीं दिया। आप तो जानते हैं साईं, हमारा गुजारा दूध बेचकर ही होता है और ये गाय तब तक दूध नहीं देती जब तक कि वो मल्हार की बांसुरी की आवाज न सुन ले। हम भूखे मर जाएंगे तो भी उसे फर्क नहीं पड़ेगा साईं।
shraddha aur saburi रखो राजेश्वर, और हिम्मत ना हारो।
महाराज, ये वही लोग हैं जिनके बारे में मैंने आपको बताया था।
मल्हार ने आप सब के बारे में मुझे बताया है। आइए मल्हार।
जी महाराज।
ये तुमने कभी मल्हार को दिया था और मल्हार ने हमें दिखाया। इससे सुंदर शिल्पकारी हमने आज तक नहीं देखी, बड़े बड़े शहरों में भी नहीं। ऐसा लग रहा है मानो असली गाय है। तुम तो एक महान शिल्पकार हो राजकिरण।
आप आप सच कह रहे हैं महाराज?
बिल्कुल, अगर तुम प्रेम सैनिक होते तो मैं तुम्हारी शिल्पकारी प्रेम नगर में जगह जगह प्रदर्शित करता, लेकिन फिलहाल के लिए मैं इस गौ माता की मूर्ति को अपने प्रेम नगर में कहीं अच्छी जगह लगवाऊंगा। तुम्हारी कला का इतना आदर तो करना ही होगा हमें।
तो महाराज मुझे भी अपना प्रेम सैनिक बना लीजिए महाराज, मुझे भी अपनी शरण में ले लीजिए महाराज। आज तक किसी ने भी मेरी कला की इतनी सराहना नहीं की जितनी आपने की है। और एक बात, सोचा था भगवान ने जीवन में मौका दिया तो भगवान की इतनी बड़ी मूर्ति बनाऊंगा कि पूरी दुनिया उसे देखेगी, पर जो बात आज आपने कही है उसके बाद तो आप ही मेरे भगवान, आप ही मेरे भगवान। महाराज, आपके प्रेम नगर के द्वार के लिए मैं चाहता हूं कि आपकी एक बहुत बड़ी मूर्ति बनाऊं।
मेरी मूर्ति की क्या जरूरत है?
न, नहीं महाराज, हम हम सब चाहेंगे कि आपकी मूर्ति वहां लगे।
ठीक है, आप सबकी खुशी का सवाल है तो मैं मना कैसे करूं?
बोलो सतेश्वर महाराज की।
प्रेम सेना में तुम्हारा स्वागत है राजकिरण। आज से तुम्हारे सारे दुख दर्द हमारे हैं।
तुम बोल नहीं सकती इसलिए कोई देख नहीं पा रहा, लेकिन मल्हार के जाने का दुख तुम्हें भी हुआ है ना?
हो जिसके हृदय में दया भरी हो, करुणा मैं जो सर्वोपरि हो, निर्बल का जो बने सहारा, हृदय वही तो हरि का धाम। हरे कृष्णा हरे राम, हरे कृष्णा हरे राम।
मैं जानता हूं इससे मल्हार की कमी पूरी तो नहीं होगी, लेकिन जब तक वो वापस नहीं आता, तुम और मल्हार के आई बाबा एक दूसरे का सहारा है, इसलिए इनकी मदद करते रहना।
आओ। मल्हार ने मुझे बताया कि तुम्हारी गाय खो गई थी, तुम मेरे पास मदद मांगने क्यों नहीं आए थे?
महाराज, आप तो मुझे जानते भी नहीं, आप मेरी मदद क्यों करते?
यही तो हमारे महाराज की नेकी है। महाराज किसी को ना नहीं कहते, बल्कि जब मैंने इनको बताया तो इन्होंने और प्रेम सैनिकों के साथ मुझे तुम्हारी गाय ढूंढने भेजा।
पीछे देखो,
बहुत बहुत धन्यवाद महाराज, बहुत बहुत धन्यवाद। आपका एहसान मैं कभी नहीं भूलूंगा महाराज, कभी नहीं। ये मेरी कमाई का जरिया था।
इसमें एहसान कैसा, ये तो मेरी जिम्मेदारी है।
महाराज, अंकुर भाऊ भी अपना कोई बड़ा व्यापार चाहते हैं।
तो दूध बेचने का व्यापार क्यों नहीं करते हो? बड़ा तबेला लगाओ,
महाराज, दूध बेचकर इतने पैसे कहाँ मिलते हैं?
हमारी प्रेम सेना में शामिल हो जाओ। दूध के इतने पैसे मिलेंगे कि कोई छोटा मोटा नहीं, बड़ा व्यापार कर सकोगे। बाकी कोई मदद चाहिए होगी तो हम सब तो हैं ही। हम सब एक दूसरे के दुख दर्द के लिए कुछ भी कर सकते हैं, इसीलिए प्रेम सेना में कभी कोई दुखी नहीं होता। हर किसी के सपने पूरे होते, किसी के सपने अधूरे नहीं रहते।
जी महाराज, मैं तैयार हूँ।
तो अंकुर, प्रेम सेना में तुम्हारा स्वागत है।
बोलो सतेश्वर महाराज की।
आइए अब आप दोनों के प्रेम सेना में शामिल होने की प्रक्रिया शुरू करते हैं।
यहाँ आइए।
महाराज, आपने इन दोनों की समस्या तो हल कर दी, अब आपने मेरी बेटी के लिए क्या सोचा है महाराज?
वही जो तुम कभी नहीं सोच पाई।
ओ जब जीवन में दुख का अंधियारा छाए, मन में सदा श्रद्धा की ज्योत जलाए, विश्वास मन का तुझको पार लगाए, भक्ति भावना श्रद्धा से जो शीस झुकाए, साईं ओम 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 साईं ओम।
कैसे झेलती हो तुम इतना, और क्यों? ताकि लोग बातें ना बनाए, वो तो फिर भी बनाते हैं। कितनी बार तिरस्कार हुआ है तुम्हारा, कितना अपमान सहा है तुमने। क्यों, किस लिए? कभी पलटकर जवाब क्यों नहीं दिया?
हम बहुत छोटे लोग हैं महाराज।
छोटा बड़ा कुछ नहीं होता है। ये शब्द इंसान खुद को सांत्वना देने के लिए बनाता है, क्योंकि उसमें समाज की दकियानुसी सोच और ख्यालों से आगे बढ़ने की हिम्मत नहीं होती है, इसलिए वो धैर्य रख लेता है, सह लेता है। लेकिन तुम्हारे अंदर मुझे वो हिम्मत और हुनर दोनों दिखाई दे रहा है, इसलिए हम तुम्हें अपने आश्रम में मुख्य बावर्ची की नौकरी देना चाहते हैं। मुंह मांगी तनख्वाह मिलेगी, लेकिन तुम्हें हमारी प्रेम सेना का हिस्सा बनना होगा।
और कभी विवाह न करने का प्रण लेना होगा।
नहीं नहीं महाराज, मुझे तो इसका विवाह कराना ही है।
क्यों? शादी एक ऐसा बंधन है जो इंसान को और भी बांधता है। पहले माता पिता की मर्जी और फिर पति की मर्जी से जीना पड़ता है। क्यों? क्या सुख हासिल होगा? शादी के बाद तुम अपना घर, परिवार, दोस्त सबको छोड़ के चली जाओगी और ऐसे इंसान के हिसाब से जियोगी जिसे तुम जानती भी नहीं। शादी महिलाओं के लिए गुलामी है। दिन रात पति की सुनो, सास ससुर की सेवा करो, अपनी मर्जी से कहीं आ जा नहीं सकते। और जो भी इंसान तुम्हें तुम्हारी कुंडली दोष जानते हुए भी शादी के लिए मान जाएगा, वो इंसान जिंदगी भर तुम पर एहसान जताता फिरेगा। क्या तुम जिंदगी भर अपमानित होना चाहती हो, या तुम जैसी भी हो गर्व के साथ खड़ी होना चाहती हो? हमारी प्रेम सेना में कोई भेदभाव नहीं होता, सब एक समान है।
शायद आपकी बात सच हो महाराज, लेकिन फिर भी मेरी शादी मेरी आई बाबा का सपना है। मैंने बचपन से उन्हें मेरी शादी की तैयारी करते देखा है।
क्योंकि ये तुम्हें बोझ समझते हैं। बेटी को समाज में यही समझा जाता है, एक ऐसा बोझ जिसे जल्द से जल्द दूसरे के ऊपर लाद दो। लेकिन तुम बोझ नहीं हो, तुम सक्षम हो। हमारे प्रेम नगर में तुम अपने पैरों पर खड़ी होकर पैसे कमाकर नियमित तौर पर अपनी माँ को भेज सकती हो, उनकी देखभाल कर सकती हो। क्या तुम शादी के बाद ये सब कर पाओगी? क्या तुम्हारा पति तुम्हें ये आजादी देगा? इसीलिए कह रहा हूं, हमारी प्रेम सेना का हिस्सा बनो और वो प्रेम पाओ जो तुम्हारे आई बाबा ने तुम्हें आज तक नहीं दिया।
बस महाराज, बहुत हो गया। ये क्या आप मेरी बेटी के दिमाग में गलत ख्याल डाल रहे हैं? हमें तो आपके पास आना ही नहीं चाहिए था। चल।
रुको आई, ये जो आप कह रहे हैं उससे शायद बहुत लड़कियों का भला हो, पर मैं वो लड़की नहीं हूँ। अपने माता पिता के विरुद्ध जाके उनके अरमानों को तोड़ के मैं कभी खुश नहीं रह पाऊंगी। और एक बात महाराज, मैंने देखा है साई के आशीर्वाद से गांव की कई महिलाएं आत्मनिर्भर बनी हैं, जैसे कि जिपरी ताई, रेहाना काकी। मैंने उन सबको करीब से देखा। इसलिए आप जिस अंधकार से भविष्य की बातें कर रहे हैं ना, उसका डर नहीं है मुझे।
चल।
थोड़ा समय लगेगा, लेकिन भाग्यश्री भी प्रेम सेना का हिस्सा जरूर बनेगी। तेमा, इस लड़की पर नजर रखो।
उत्तम सर्वोत्तम तू है, साक्षात ब्रह्म तू है, तुझी में है कृष्ण राम, खुद को तू कर प्रणाम। उत्तम सर्वोत्तम तू है, साक्षात ब्रह्म तू है, तुझी में कृष्ण राम, खुद को तू कर प्रणाम। बोलो सतेश्वर महाराज की, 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 बोलो सतेश्वर महाराज की।
हाथ जोड़ने हैं तो गौमाता के जोड़ो, जो हमें अपना दूध देकर हमारा पालन पोषण करती है।
साईं, आपके चमत्कार से गाय प्रसन्न हुई और उसने दूध दिया।
नहीं राजेश्वर, ये चमत्कार नहीं, गाय ने हमारे प्यार की वजह से दूध दिया है। मल्हार सिर्फ बांसुरी नहीं बजाता, वो गाय और अन्य पशुओं से प्यार करता है और गोमाता को उसके प्यार का आभास है, इसीलिए उसकी उपस्थिति में ये चारा भी खाती है और दूध भी देती है।
प्रेम की आवश्यकता जितनी मनुष्य को है उतनी ही पशुओं को भी।
तो साईं, हमें भी तो अपने बेटे के प्रेम की जरूरत है। कब आएगा हमारा बेटा? साईं वो वापस आएगा भी या नहीं?
एक बात याद रखो राजेश्वर, जो चीज तुम्हारी मर्जी से नहीं हो रही, समझ लो ईश्वर की मर्जी से हो रही है। ईश्वर पे भरोसा रखो, सब ठीक हो जाएगा।
ये तुम्हें बोझ समझते हैं। बेटी को समाज में यही समझा जाता है, एक ऐसा बोझ जिसे जल्द से जल्द दूसरे के ऊपर लाद दो। हम तुम्हें अपने आश्रम में मुख्य बावर्ची की नौकरी देना चाहते हैं। मुंह मांगी तनख्वाह मिलेगी, लेकिन तुम्हें हमारी प्रेम सेना का हिस्सा बनना होगा।
शायद आपकी बात सच हो महाराज, लेकिन फिर भी मेरी शादी मेरी आई बाबा का सपना है।
मैंने कहा ना बेटी, तू नहीं जाएगी। अजीब रट लगा रखी है। मैंने इसे पढ़ने दिया, यहाँ तक कि नगर के महाविद्यालय में भेजा, ये सोचकर कि अच्छे रिश्ते मिलेंगे, मगर इसे नौकरी का प्रस्ताव मिला है और ये जाना चाहती है, काम करना चाहती है।
मेरे आजी आजोबा के आखिरी दिनों में
फिर वही बात
मुझे साईं को बताने दीजिए बाबा।
कहने दो इसे।
आजी आजोबा के आखिरी दिनों में बाबा ने बहुत सारा कर्ज ले लिया था। मैं काम करके वो उधार चुकाना चाहती हूँ। शादी बाद में कर सकती हूँ, फिर इसके लिए मुझे इनसे दूर भी जाने की जरूरत नहीं है। आप तो जानते हैं साईं, बाबा गंगाराम जी के मुंशी हैं। गंगाराम जी अपना व्यापार पुणे में बढ़ा रहे हैं और वो चाहते हैं कि बाबा वहाँ रहकर उनका काम संभालें। मुझे नौकरी भी पुणे में ही मिल रही है।
बेटी, पर मैं shirdi में खुश हूँ और इतना भी गया गुजरा नहीं हूँ कि बेटी की कमाई खाऊं। साईं, हमारे समाज को पता चलेगा कि मैं लड़की से काम करवा रहा हूँ तो कोई भी हमसे रिश्ता नहीं जोड़ेगा।
साईं, ये तो पुरानी सड़ी हुई लकड़ी है, अगर इसे कुर्सी में लगाएंगे तो कुर्सी कमजोर होगी।
लेकिन मेरे पास दूसरी लकड़ी नहीं है, लाने में समय लगेगा, इसलिए यही लगा रहा हूं।
लेकिन ये किसी काम की नहीं है, उल्टा नुकसान ही होगा। अगर कोई इस पर बैठा तो उसे चोट लग जाएगी।
पुरानी दकियानुसी मान्यताएं, प्रथाएं भी इस लकड़ी की तरह ही तो हैं। वो इंसान को कमजोर बनाती हैं, तोड़ देती हैं। सच्चाई तो ये है कि लड़की और लड़के में कोई फर्क नहीं है। अगर लड़के को अपने पैरों पे खड़ा होने का हक है तो लड़की को भी है। अपनी आई बाबा का ख्याल रखने, उनके लिए आर्थिक मदद करने का भी हक है। और रही बात शादी की, तो जिस तरह आप मुझे इंतजार करके अच्छी लकड़ी लाने की हिदायत दे रहे हैं, वो आप पे भी लागू होता है। आपको भी सब्र करके कोई ऐसा लड़का ढूंढना चाहिए जो आपकी बेटी की सोच का सम्मान करे, इसकी काबिलियत का सम्मान करे, क्योंकि वही इसे खुश रख पाएगा, कोई और नहीं।
आप ठीक कह रहे हैं साईं, मैं अपनी सोच के बाहर जा ही नहीं पा रहा था। मैं गंगाराम जी से बात करके पुणे चला जाऊंगा और इसे भी वहां काम करने दूंगा। रही बात इसकी शादी को, तो जैसा आपने कहा वैसा ही करूंगा।
शुक्रिया साईं।
राम जी भला करें।
चलता हूं साईं।
अपनी बेटी को खुश देखने के लिए उसकी इच्छाओं का ख्याल रखना चाहिए। सभी बेटियों की तरह आपकी बेटी भी सम्मान की पात्र है। अपनी बेटी के लिए कोई ऐसा लड़का ढूंढिए जो उसे अपना साथी समझे, उसके सपनों को, उसकी इच्छाओं को बराबर का महत्व दे।
पर अब तक तो ऐसा कोई नहीं मिला।
क्योंकि माई, अभी तक आप सिर्फ डरते डरते ऐसा लड़का ढूंढ रही थी जो आपकी बेटी के ग्रह दोष को स्वीकार करे। आपके डर ने आपको सफल नहीं होने दिया। लेकिन जब आप पूरे विश्वास के साथ ऐसा लड़का ढूंढेंगी जो भाग्यश्री के गुणों को स्वीकार करे, तो ऐसा लड़का मिलेगा। धैर्य से चलोगी, विवेक से काम लोगी तो सब ठीक हो जाएगा। लेकिन अगर विवेक खोया और जल्दबाजी की तो नुकसान हो जाएगा।
हाँ, मुझे सब्र रखना ही होगा। आपकी बातों पर विश्वास करके चलना होगा साईं।
मन में साई के क्या है कौन जान पाए। साई ओम साई ओम साई ओम साई ओम साई ओम साई ओम।
सुना है सत्येश्वर महाराज की वजह से अंकुर की खोई हुई गाय मिल गई है और उन्होंने उसे व्यवसाय देने के लिए वादा भी किया है प्रेम नगर में। हमें भी मिलना चाहिए उनसे।
अगर ये बड़े लोग भी सतीश्वर महाराज से प्रभावित हो रहे हैं, कहीं मेरी बेटी भी उनकी बातों में ना आ जाए।
मतलब सतेश्वर महाराज तो कमाल है भाई, उनके पास कोई भी समस्या लेकर के जाओ उसका समाधान तुरंत कर देते हैं।
हाँ, राजकिरण को प्रेम नगर में शिल्पकारी का काम दे दिया। अरे उसकी तो जिंदगी ही बदल गई।
तो तू क्यों नहीं जाता है उनसे एक बार मिलने के लिए? जो तू अपनी समस्या हमें बता रहा था एक बार उन्हें बता, हो सकता है उसमें वो तेरी कोई मदद कर दे।
सब सतीश्वर महाराज की कितनी तारीफ कर रहे हैं, कितना अच्छा अवसर मिल रहा है सतीश्वर महाराज के कारण। मुझे तो भाग्यश्री से इतनी जलन होती है कि महाराज ने इसे अवसर दिया।
लेकिन इसकी तो किस्मत ही फूटी है। इसका रिश्ता तो हर लड़का ठुकरा देता है और ये मौका तो भाग्यश्री खुद ठुकरा रही है। देख, तेरी कुंडली देख के कोई तुझसे शादी तो करेगा नहीं, और अगर करेगा तो घर में कुछ भी बुरा होगा तो इसका दोषी तुझे ही ठहराएगा। यहाँ महाराज तुझे काम दे रहे हैं, तू पैसे भी कमाएगी और आजाद भी रहेगी। हाँ क्यों नहीं बोल देती?
प्रणाम साईं।
राम जी भला करें। भाग्यश्री, जीवन में जब भी लगे कि कोई रास्ता सूझ नहीं रहा है और सारे दरवाजे बंद हो चुके हैं, तब याद रखना मैं तुम्हारे साथ हूं और द्वारका माई के दरवाजे हमेशा खुले हैं।
और तो और वो राजकिरण और अंकुर, वो भी अब प्रेम सेना में शामिल हो गए हैं।
<laughs> हरिओम हरिओम, बहुत बढ़िया। <laughs>
सरकार, अब आप उसकी जीत पर खुश हो रहे हैं।
अरे दो बिल्लियों के झगड़े में कौवे का ही लाभ होता है हमेशा। एक बात बलवंत ने सही कही थी, जितने युवा इस प्रेम सेना का हिस्सा बन जाएंगे उतने उस फकीर के भक्त कम होते जाएंगे। ये युवा तो हाथ से गए ही, साथ ही साथ उनके परिवार वाले वो भी साई पर से आस्था छोड़ देंगे, क्योंकि साई ने उनके बच्चों को नहीं बचाया। <laughs>
लेकिन सरकार, अगर वो फकीर हर बार की तरह इस बार भी आपसे जीत गया तो?
फिर मनहूसियत वाली बात मत करना।
क्या सरकार, आप हमेशा हमें मारते रहते हैं, लताड़ते रहते हैं। हम भी जाकर प्रेम सेना में शामिल होकर प्रेम सैनिक बन जाएंगे। वहां कम से कम हमें मान तो मिलेगा, हमें इज्जत तो मिलेगी। हम्म
अच्छा जाओ, अवश्य जाओ,
हम्म हम्म
जाओ। किसने रोका है तुम दोनों को? लेकिन यहाँ जो रौब झाड़ते हो और लोगों से जो फोकट में वस्तुएं लेते हो, आ, मुफ्त का खाना खाते हो मांग मांग के मेरा नाम लेके, वो सब बंद हो जाएगा। वहां क्या है, थाल में जो गिरेगा वही खाना पड़ेगा। जाओ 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 जाओ, निकलो।
नहीं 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 सरकार, हम तो मजाक कर रहे थे, है ना संता जी?
हाँ सरकार, मजाक था।
जो मजाक था। <laughs> कभी ऐसा घटिया मजाक मेरे साथ किया तो गोली से उड़ा दूंगा तुम दोनों को, गधे कहीं के।
ये केवल चंद है ना जो साई को बहुत मानता है।
जी सरकार।
अरे वास्तुकार जी, हरिओम। <laughs> आइए आइए, हरिओम।
प्रणाम सरकार। और अभी तक मैं वास्तुकार बना नहीं हूँ, अभी तो मैं आपके ही मिल में काम करता हूँ।
लेकिन मिल में सबसे कहते रहते हो ना कि तुम्हें वास्तुकार बनना है, कहते हो ना? देखो कोई बात छुपती नहीं है मुझसे। <laughs> वो सब छोड़ो। आ, सतेश्वर महाराज से मिले कि नहीं? सुना है वो तुम्हें ढूंढ रहे।
मुझे?
किसी ने उनसे कहा कि तुम वास्तुकार बनना चाहते हो तो वो तुम्हें अवसर देना चाहते हैं। सुना है कि वो बड़े प्रेम नगर नाम के नगर का निर्माण करने वाले हैं और वो नगर वो तुमसे निर्माण करवाएंगे। हजारों एकड़ में फैला होगा वो। वहां बड़ी बड़ी दुकानें होंगी, मकान होंगे, अस्पताल होंगे, सब वो तुमसे बंधवाना चाहते हैं। और इतना ही नहीं भाई, पैसे भी मिलेंगे, नाम भी होगा और वहां पे लिखा जाएगा प्रेम नगर, वहां तुम्हारा नीचे नाम होगा, निर्माण केवल चंद द्वारा, है कि नहीं? क्या सोच रहे हो मिल के नौकरी के बारे में? देखो केवल चंद, मैंने तुम्हारा काम देखा है, वहां तुम्हारा मन नहीं लगता और जहां मन नहीं लगता वहां उन्नति कैसे होगी बताओ। इसलिए वही करो जो तुम करना चाहते हो, वही सफलता भी होती है। हरिओम।
लेकिन प्रेम सैनिक बनने के लिए मुझे मेरे माता पिता को छोड़ना होगा और मेरे सिवाय उनका कोई नहीं है देखभाल करने के लिए।
हरिओम।
नहीं सरकार, मुझसे नहीं हो पाएगा।
केवल चंद, तुम्हारे माता पिता मेरे माता पिता समान है, उनकी चिंता तुम छोड़ो। अरे तुम शिरडी का नाम ऊंचा करोगे तो इस गांव का मुखिया होने के नाते मेरा भी नाम ऊंचा हो जाएगा। हा? और इसके लिए तो मैं इतना कर ही सकता हूं। हरिओम।
सरकार ठीक कह रहे हैं।
हाँ वसुधा, सोच रहे ये बार बेटी की शादी करा दे, लेकिन कोई अच्छी लड़की मिले तब ना।
वो भाग्यश्री है ना, उसकी माँ भी तो रिश्ता ढूंढ रही है उसके लिए।
कौन वो मनहूस? अरे वसुधा, उसकी कुंडली दोष के बारे में तो सारा गांव जानता है, और ऐसे लड़की के साथ कौन माँ बाप अपने बेटे की शादी कराएंगे?
मनहूस नहीं है मेरी बेटी, नहीं है मनहूस। साईं ने मुझे अभी समझाया है कि मैं।
देखो काव्या, साईं तो सबके लिए अच्छा ही कहते हैं, लेकिन कौन माँ बाप अपने बेटे के जीवन के साथ इतनी बड़ी जोखिम उठाएंगे? देखो बुरा मत मानना, लेकिन तुम्हें अपने बेटी को सिलाई, बुनाई, कढ़ाई ऐसा कुछ काम सिखा के उसे काम पर लगा देना चाहिए, क्योंकि उसकी शादी तो अब होने से रही, उसका घर नहीं बसने वाला। देखो सिर्फ शिरडी के ही नहीं, आसपास के सारे गांव के सब लोग तुम्हारी बेटी के कुंडली दोष के बारे में जानते हैं और उन लोगों के बारे में भी जानते हैं जिन्होंने तुम्हारे बेटी के मांगलिक और काल सर्प दोष के चलते रिश्ते को मना किया है।
सब गलत है, सब गलत है। मेरी भाग्यश्री की शादी होगी।
केवल कुलकर्णी सरकार ने कहा ना कि अपनी चिंता छोड़ दो, ये तुम्हारे बूढ़े माता पिता को अपने साथ, अपने घर में अपने माता पिता बनाकर रखेंगे, उनकी सेवा करेंगे, सुबह शाम उनके पैर तपाएंगे, यहां तक कि तुम्हारे माता पिता का इलाज भी करवाएंगे।
सच सरकार, आप उन्हें वाड़े में रखेंगे?
अवश्य रखूंगा।
लेकिन फिर भी केवल, मैं जानता हूं कि तुम्हारा ध्यान इसी सोच में पड़ा रहेगा कि तुम्हारी आई की दृष्टि वापस आई या नहीं। तो एक काम करते हैं सरकार, आप आज ही इसकी आई का नासिक के अस्पताल में इलाज करवा दीजिए। कुछ ही दिनों में जब वो ठीक हो जाएंगी तब केवल की चिंता भी दूर हो जाएगी, और साथ ही साथ तब तक आप केवल के पिता को अपने घर रख लीजिए, ताकि केवल देख सके कि इसकी अनुपस्थिति में भी आप उनकी किस तरह सेवा करेंगे। उसके बाद केवल निश्चिंत होकर सब त्याग सकेगा।
हरिओम।
मैं तो केवल को जल्दबाजी में कोई फैसला लेने से रोक रहा हूं कुलकर्णी सरकार। जब बचपन में केवल के माता पिता को कहीं बाहर जाना होता था तो केवल की देखभाल करने के लिए वो देख परख कर ही किसी पड़ोसी को चुनते थे, जहां उन्हें विश्वास होता था कि केवल की देखभाल हो सके और केवल खुश रह सके। वही केवल को भी तो करना चाहिए ना अपने माता पिता के साथ। तो शुरू करें।
खेल खेल रहा है तो मेरे साथ, हा? खेल खेल रहा है, लेकिन इस बार तो सफल नहीं होगा। पहले भी कई सारे युवाओं को तो रोक नहीं पाया और ना आगे रोक पाएगा। केवल और उसके जैसे कई सारे युवा आज नहीं तो कल सतेश्वर की सेना का हिस्सा बनकर तुझसे दूर, तेरे भक्त उनके माता पिताओं से दूर चले जाएंगे। फिर वो माता पिता, पत्नी, बच्चे सब तुझे दोषी मानेंगे, तुझे। और वो दिन शीघ्र ही आने वाला है फकीर, देख लेना।
आपके मन पर मेरा अधिकार नहीं है कुलकर्णी सरकार, इसलिए आप जो चाहिए सोचिए, लेकिन अब तक आपको समझ जाना चाहिए कि अच्छाई के आगे कुछ भी ज्यादा समय तक नहीं टिकता है, और माता पिता के अपने बच्चों के प्रति प्रेम से और अच्छा क्या हो सकता है। उसके आगे तो कोई भी ताकत नहीं टिकेगी।
हरिओम।
राम जी भला करे।
सरकार, साईं की बातें सुनने के बाद मुझे समझ में आ गया है कि इन सब में मेरे माता पिता खुश नहीं होंगे और मेरे लिए उनके सुख से बड़ा महत्वपूर्ण कुछ भी नहीं है।
देख केवल चंद, मैं बस इतना ही कहना चाहता हूं कि एक बार सतेश्वर महाराज से मिल लो, हो सकता है वो तुम्हारी सारी चिंताएं दूर कर दे। हरिओम।
भाग्यश्री, आइए आइए, बैठिए। बेटा पानी लेकर आ। ये है मेरी बेटी, और बेटी ये दामोदर जी हैं, तुझे देखने आए हैं, तेरे लिए रिश्ता लेकर।
बहुत सुंदर है आपकी लड़की। इसका रूप, इसके नैन नक्श देख के ही मन प्रसन्न हो गया।
अपनी होने वाली बहू के लिए ऐसे कौन बात करता है?
बहुत गुनी भी है मेरी बेटी, घर का सारा काम कर लेती है, सिलाई, कढ़ाई, बुनाई, हर तरह के व्यंजन बनाना आता है। आपके घर को अच्छे से रखेगी और तो और आपके बच्चों को अपने बच्चों जैसा पालेगी।
आई, इसका क्या मतलब है?
चुप बैठ।
पसंद है। कब आऊं बारात लेके आपकी भाग्यश्री को अपनी दुल्हन बनाकर ले जाने के लिए? कब आऊं बारात लेके आपकी भाग्यश्री को अपनी दुल्हन बनाकर ले जाने के लिए?
आई, आई, ये क्या कह रहे हैं? अपनी दुल्हन, मतलब ये मुझे अपने बेटे के लिए देखने आए ना?
नहीं, अपने लिए। एक साल पहले इनकी बीबी चल बसी, खानदानी है, पैसे वाले लोग हैं, घर में काम करने के लिए नौकर है, तो वहां राज करेगी।
आई, ये मेरे पिता की उम्र के, आप इनसे मेरी शादी करवाना चाहती है और ये शादी के लिए तैयार भी हो गए।
तो और क्या करूं मैं, बता क्या करूं? तेरी कुंडली के कारण तुझे कोई अपने घर की बहू बनाने के लिए तैयार नहीं। मनहूस कहते हैं सब तुझे। दामोदर जी भले इंसान है, कुंडली में विश्वास नहीं रखते, इसलिए मैंने फैसला किया है तेरे लिए यही सही है।
आई,
मैं तेरी माँ हूँ, दुश्मन नहीं। मुझसे बेहतर तेरे लिए अच्छा बुरा कोई नहीं सोच सकता।
तो मना कर दीजिए इन्हें।
क्या?
आई, मैं इनसे शादी नहीं करूँ।
बस अब मुझे कुछ नहीं सोचना। क्या कह रही थी तू सतेश्वर को कि आपकी बातें सही है? क्या सही थी उसकी बातें? खाली बैठी बैठी तेरा दिमाग और ना खराब हो जाए, इससे बेहतर है तू इन्हीं से शादी करेगी। किसी जवान आदमी से शादी करेगी तो हो सकता है कल को तुझे छोड़कर भाग जाए, जैसे तेरे बाबा सालों पहले मुझे छोड़ गए। कम से कम ये उम्र का आदमी तुझे छोड़कर नहीं जाएगा, पलकों पर बिठाकर रखेगा। और इन्हें भी पता है कि तुझ जैसी बीबी इन्हें नहीं मिलेगी।
आई, ये कैसा तर्क है?
बस अब मुझे और कुछ नहीं सुनना। मैंने जो कह दिया सो कह दिया। तू शादी करेगी। चल। दामोदर जी, आप अंगूठी पहनाकर अभी मंगनी कर दीजिए, फिर बारात चाहे जब लेकर आइएगा, देरी की कोई जरूरत नहीं है।
जी।
नहीं, भाग्यश्री वापस आ! भाग्यश्री!
जीवन में जब भी लगे कि कोई रास्ता सूझ नहीं रहा है और सारे दरवाजे बंद हो चुके हैं, तब याद रखना मैं तुम्हारे साथ हूं और द्वारका माई के दरवाजे हमेशा खुले हैं।
हमारे प्रेम नगर में तुम अपने पैरों पर खड़ी होकर पैसे कमाकर नियमित तौर पर अपनी माँ को भेज सकती हो, उनकी देखभाल कर सकती हो। इसीलिए कह रहा हूं, हमारी प्रेम सेना का हिस्सा बनो।
बोलो सतेश्वर महाराज की,
महाराज, मैं आपकी प्रेम सेना में शामिल होना चाहती हूँ।
भाग्यश्री, प्रेम सेना में तुम्हारा स्वागत है।
बोलो सतेश्वर महाराज की।
मैं तो सिर्फ अपनी बेटी का घर बसाना चाहती थी, इसमें मेरी क्या गलती है?
ओ जब जीवन में दुख का अंधियारा छाए, मन में सदा श्रद्धा की ज्योत जलाए, विश्वास मन का तुझको पार लगाए, भक्ति भावना श्रद्धा से जो शीस झुकाए, साईं ओम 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 साईं ओम।
आप सब बाहर क्यों चले गए थे?
धुएं से पूरी द्वारका माई भर गई थी साईं, घुटन महसूस हो रही थी, यहाँ बैठना भी मुश्किल हो गया था, इसलिए मजबूरी में सबको बाहर जाना पड़ा।
यही हो रहा था भाग्यश्री के साथ भी। भागती नहीं तो क्या करती? माई, आपकी गलती यह है कि आपने ऐसा माहौल बना दिया जो भाग्यश्री का दम घुटने लगा। मैंने तो आपको समझाया भी था,
मैं बहुत डर गई थी साईं, कहीं सतीश्वर की बात को सच मानकर मेरी बेटी उसके जाल में न फंस जाए।
लेकिन वही हुआ ना। भाग्यश्री सच में ऐसा समझने लगी कि वो आप पे बोझ है और इसीलिए उसकी आई उसका रिश्ता एक बूढ़े के साथ करना चाहती थी।
गुरुजी आप?
अपने बच्चों की गृहस्थी बसाने का सपना गलत नहीं होता माई, गलत होता है अपनी जिद के आगे बच्चों की इच्छा, उनके सपनों की अनदेखी कर देना। ये सोच लेना कि उनका भला बुरा तो सिर्फ और सिर्फ हम ही समझते हैं, लेकिन हम ये भूल जाते हैं कि विवाह तो केवल एक शुरुआत है। उससे महत्वपूर्ण है विवाह को एक सफल संबंध कैसे बनाएं। हम बच्चों के लिए विवाह से जुड़ी सारी तैयारियां कर लेते हैं, लेकिन क्या हम बच्चों को विवाहित जीवन के लिए, दाम्पत्य के लिए तैयार करते हैं कभी? क्या हम उन्हें यह समझाते हैं कि पति पत्नी में बराबरी होना जरूरी है, और अगर बराबरी ना हो तो ये रिश्ता किसी ना किसी पर बोझ तो बनेगा ही। और ये बराबरी है खुशियों की, अधिकारों की, मान सम्मान की और सपनों को देखने और पूरा करने की भी। माई, अगर अच्छा रिश्ता नहीं मिल रहा है तो समाज का मुंह बंद करने के लिए अपनी लड़की के जीवन से खेलना कहां से सही है? इससे तो अच्छा है कि उसे उड़ान भरने दो, अपने सपनों को पूरा करने दो, अपने गुणों को दुनिया को दिखाने दो। हो सकता है माई, उसकी कुंडली को देख के नहीं, बल्कि उसके गुणों को देख के उसे जीवन साथी मिल जाए। और जो आदमी लड़की के गुणों को देख के उसे चुनेगा, वही उसे सही मायनों में खुश रख पाएगा।
मुझसे गलती हुई मैं मानती हूँ साईं, और ये गलती दोबारा नहीं दोहराऊंगी। लेकिन क्या मेरी एक गलती की वजह से मेरी बेटी हमेशा के लिए मुझसे दूर हो जाएगी साईं?
लेकिन साईं, हमने तो अपने बेटे पर कभी कोई दबाव नहीं बनाया, फिर भी वो हमें छोड़कर चला गया। क्यों साईं?
हाँ साईं, मेरे पति आलसी थे, इतने आलसी थे कि जब गाय खो गई ना, खुद ढूंढने नहीं गए, बैठ के इंतजार किया कि कोई और उनके लिए गाय ढूंढ लाए। मैं तब भी उनके साथ जी रही थी। हमारा तो बच्चा भी ऐसा ही, तब भी वो हमें छोड़कर चले गए।
शिरडी में हालत वाकई बहुत खराब है साहब। बच्चे अपने माता पिता को छोड़कर जा रहे हैं तो कोई अपनी बच्चों को, पत्नी को, घर वालों को छोड़कर जा रहा है उस प्रेम सेना में भर्ती होने।
साईं, कहीं ऐसा ना हो कि शिरडी के सभी युवा अपने परिवार और शिरडी को छोड़कर कहीं दूर चले जाएं। और अगर ऐसा ही चलता रहा तो, तो फिर शिरडी के बुजुर्गों का क्या होगा साईं?
shraddha aur saburi रखिए। जो दूसरों के घरों में फूट डालते हैं उनके खुद के जीवन में भी स्थिरता नहीं आ सकती है। माँ बाप का दिल दुखाने वाले को तो ईश्वर भी माफ नहीं करता। इसलिए जब तक आपके परिवार पूरे नहीं हो जाते, ना ही ईश्वर खुश होगा ना ही मैं।
धन्य है ये भाग्यश्री जिसने अपने भाग्य को बदलने के लिए कदम बढ़ाया, जिसने अत्याचार के खिलाफ आवाज उठाने के लिए अपनी आई का त्याग कर दिया। भाग्यश्री, अब तुम्हें कोई मनहूस नहीं कहेगा, क्योंकि आज से तुम प्रेम सेना की भाग्यश्री हो। यहां सब बराबर है। इस प्रेम सेना का हिस्सा बनने के लिए तुम्हें अपने परिवार का त्याग करना होगा। अपने समाज का त्याग करके सिर्फ प्रेम सेना को अपना परिवार मानोगी और किसी रिश्ते को नहीं मानोगी। क्या तुम ये वचन देने के लिए तैयार हो?
बोलो सतेश्वर महाराज की।
उत्तम सर्वोत्तम तू है, साक्षात ब्रह्म तू है।
रुको, गुरु समान दाता नहीं, याचक शिष्य समान। तीनों लोक की संपदा तो गुरु तीन ही दान। तीनों लोकों की संपदा से भरपूर ज्ञान गुरु ही दे सकता है, लेकिन यहां तो गुरु शिष्यों ने कबीर जी की वाणी को गलत साबित कर दिया है।
साईं, आप मुझसे उम्र में बड़े हैं और मेरे कई सैनिकों के प्रथम गुरु रह चुके हैं, इसलिए मैं आपकी इज्जत करता हूं, लेकिन मेरे निजी मामलों में बोलने के लिए आपको कोई अधिकार नहीं है।
मामला अगर सच में निजी होता तो मैं बीच में ना बोलता, लेकिन यहां सवाल एक मां बेटी का है जिनकी कुछ गलतियां उन्हें हमेशा के लिए एक दूसरे से अलग करने पे तुली हैं। मां तो समझ गई है, अब बेटी को समझाना है।
साईं, आप नहीं जानते कि आई ने क्या करवाना चाहा। वो मेरी शादी एक बूढ़े आदमी से करवाने वाली थी। ये सोचकर कि मैं अभागन हूँ, मेरी कुंडली में दोष है।
भाग्यश्री, अगर वो सच में तुम्हें अभागन मानती तो तुम्हारी शादी के सपने नहीं देखती, खुद भूखी रहकर तुम्हारे लिए पैसे नहीं जोड़ती। मैं मानता हूं कि उनका एक बुजुर्ग के साथ तुम्हारा रिश्ता करने का फैसला गलत था, लेकिन यह भी सच है कि उन्हें अपनी गलती का एहसास हो चुका है और वो अपनी गलती सुधारना भी चाहती हैं। क्या उनकी एक गलती के लिए तुम हमेशा के लिए उनसे रिश्ता तोड़ दोगी? ये तुम नहीं हो भाग्यश्री, तुम तो वो लड़की हो जो अपनी आई के दर्द के लिए उनसे लड़ा करती थी। याद है ना?
देखिए ना साईं, भाग्यश्री को अचानक चक्कर आ गया, बेहोश हो गई, बड़ी मुश्किल से लेकर आई हूँ साईं।
इसका तो बस एक ही इलाज है, गुदगुदी।
मैं तो नाटक कर रही थी।
नाटक? यहाँ मेरी जान निकल रही थी और तू नाटक कर रही थी। तुझे शर्म नहीं आई अपनी आई को डराते हुए?
बिल्कुल नहीं आए, क्योंकि आपको याद आने का एक ही तरीका था। साई, तीन दिन से इनके पैर में मोच आई हुई थी, उठने बैठने चलने में भी दर्द होता था। इतनी बार बोला आपने कि आकर दवा ले ले, पर ये टाल देती है, इसलिए मैंने अपने तबीयत का बहाना बनाया। देखिए कैसे जल्दी से मुझे ले आई।
तू मेरा इतना ख्याल रखती बच्चे।
आप भी तो रखते हो ना मेरा ख्याल।
ईश्वर माँ बेटी का प्यार सदा ऐसे ही कायम रखे।
साईं, ये मेरा इतना ख्याल रखती है। डर लगता है जब ये शादी करके जाएगी तो मैं अकेले कैसे रह सकूंगी।
मैं शादी के बाद भी आपका ख्याल रखूंगी और खूब पैसे कमा के आपको भेजूंगी।
पैसे नहीं बेटी, अपनी आई को उतना ही प्यार पहुंचाती रहना जितना तुम्हारी आई ने तुमसे किया है, जितना तुम्हारी आई ने तुम्हें दिया है, उतना ही काफी होगा तुम्हारी आई के लिए। मेरी बात याद रखोगी ना बेटी?
हाँ साई,
ये उदी लो और इसका लेप बनाकर अपनी आई के पैर में लगा देना। लो,
धन्यवाद साई।
राम जी भला कर। भाग्यश्री, एक दिन में क्या ये सब लोग तुम्हारे लिए मां से बढ़कर हो गए? जिस भाग्यश्री को मैंने इतने सालों से देखा है, वो परंपराओं को त्यागने वाली नहीं, बल्कि समय के साथ परंपराओं को बदलने में विश्वास रखती है। जो अपनी आई की मेहनत को समझती थी, उनके दुख और चिंता को बांटना जानती थी, अपनी आई से प्रेम करती थी, और वो रिश्ता इतना कच्चा नहीं था भाग्यश्री कि किसी की एक गलती उसको तोड़ सके।
अगर तुम सच में वो शादी नहीं करना चाहती तो मैं उसमें तुम्हारा साथ दूंगा, लेकिन तुम जो कदम उठा रही हो उस बुजुर्ग आदमी से शादी के डर के कारण उठा रही हो। ठीक उसी तरह जैसे तुम्हारी मां ने तुम्हारी शादी का फैसला लोगों की बातों से डर के किया था। उन्हें तो अपनी गलती का एहसास हो गया, लेकिन क्या तुम अपनी गलती को ना मानकर अपनों और अपने सपनों दोनों का त्याग कर दोगी?